जय श्री राम। तो दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए फिर से एक नया वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे एक एम्पलीफायर के बारे में जो कि दोस्तों crown हार्मन कंपनी की तरफ से आती है। ये दोस्तों एम्पलीफायर केवल बेस के लिए ही बनाई गई है। इस पे दोस्तों बेस बहुत ही गजब का चलता है, बेस वाइब्रेशन बहुत ही अच्छा सुनने को मिलता है, क्योंकि दोस्तों ये केवल और केवल बेस के लिए ही एम्पलीफायर बनाई गई है। अगर दोस्तों आप भी इस एम्पलीफायर को ख़रीदना चाहते हैं या दोस्तों एक Bass Amplifier के तलाश में हैं तो दोस्तों आपके लिए ये वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है। तो दोस्तों आज मैं आप सभी को इस एम्पलीफायर की डिटेल्स और प्राइस के बारे में बताऊंगा कि दोस्तों ये एम्पलीफायर कितने रुपए का मार्केट में पड़ेगा। और दोस्तों आपको साथ ही ये भी बताएंगे कि दोस्तों इस एम्पलीफायर पे आप कितने वाट्स के स्पीकर मतलब बेस स्पीकर लगा के कितने वाट्स के चला सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं पहले इस एम्पलीफायर के फ्रंट लुक की। तो दोस्तों फ्रंट लुक आपको बहुत ही गजब का देखने को मिल जाता है, बहुत ही वीआईपी एंड प्रोफेशनल इसका लुक दिया गया है, ये जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छी एम्पलीफायर मानी जाती है। इस पर आपको दोस्तों फ्रंट लुक में क्रोन का एक लोगो देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों ये हमारी एम्पलीफायर क्रोन की तरफ से आती है। एंड दोस्तों आपको डुअल चैनल देखने को मिल जाते हैं इस एम्पलीफायर में। ये दोस्तों हमारी एम्पलीफायर डुअल चैनल में आती है। और दोस्तों आपको दो गेन वॉल्यूम्स भी देखने को मिल जाते हैं। एंड दोस्तों आपको पास में ही आउटपुट लेवल इंडिकेटर बल्ब भी देखने को मिल जाते हैं। एंड दोस्तों आपको बीच में डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। और दोस्तों आपको यहाँ पे एक मॉडल नंबर भी देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों इस एम्पलीफायर का मॉडल नंबर है 6002 Xti series, जो कि दोस्तों इस एम्पलीफायर का मॉडल नंबर है। और दोस्तों आपको एक पावर ऑन ऑफ का स्विच देखने को मिल जाता है। एंड दोस्तों पास में ही आपको एक पावर का इंडिकेटर बल्ब भी देखने को मिल जाता है। एंड दोस्तों आपको ऊपर ग्रिल्स देखने को मिल जाती हैं, जो कि दोस्तों बहुत ही यूनिक दी गई हैं, सभी एम्पलीफायरों से बहुत ही हटके दी गई है इस एम्पलीफायर में, क्योंकि दोस्तों ये प्रोफेशनल एम्पलीफायर है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर की बैक साइड की। फिर दोस्तों आपको बताऊंगा कि दोस्तों आप इस एम्पलीफायर पे कितने वाट्स के बेस स्पीकर लगा के चला सकते हैं। तो दोस्तों बैक साइड में आपको इनपुट और आउटपुट का सेक्शन देखने को मिल जाता है। इसमें दोस्तों आप केवल और केवल एक्सएलआर के थ्रू ही, मेल फीमेल के थ्रू ही इसमें इनपुट और आउटपुट कर सकते हैं। इसमें आपको दोस्तों दोनों चैनल के लिए अलग अलग इनपुट सेक्शन दिया गया है। एंड दोस्तों आउटपुट के लिए भी अलग अलग सेक्शन दिया गया है, दोनों चैनल के अलग अलग इनपुट और आउटपुट दिए गए हैं। और दोस्तों आपको एक कूलिंग फ़ैन देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों हमारी एम्पलीफायर को ठंडा रखता है। बेसिकली ये ज़्यादा गर्म भी नहीं होगा एम्पलीफायर, काफ़ी अच्छा है एम्पलीफायर है, इसीलिए दोस्तों एक दिया गया है, वरना दोस्तों हमारे डुअल चैनल की जो एम्पलीफायर होती है उसमें दोस्तों दो कूलिंग फ़ैन दिए होते हैं, इसमें केवल और केवल एक ही कूलिंग फ़ैन दिया गया है। ठीक है दोस्तों। एंड दोस्तों आपको यहाँ पे स्पीकर लगाने के लिए स्पीकर के वायर्स भी आप इसमें लगा सकते हैं एंड स्पीकर भी लगा सकते हैं, दोनों ही चैनल की अलग अलग स्पीकर एंड दोस्तों वायर्स लगाने के लिए ऑप्शन दिए गए हैं, आपके पास जैसे वही हो वैसा भी आप इसमें लगा सकते हैं। और दोस्तों आपको ऊपर crown Xti series देखने को मिल जाता है, ब्रांडिंग दी गई है इस एम्पलीफायर की। और इसी के नीचे आपको एक एसी केबल लगाने का ऑप्शन भी दिया गया है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के पावर आउटपुट की, फिर दोस्तों आपको बताएंगे कि आप कितने वाट्स के स्पीकर लगा के चला सकते हैं। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के पावर आउटपुट की कि दोस्तों ये हमारा एम्पलीफायर कितने ओम में कितना आउटपुट निकाल के देता है। तो दोस्तों ये हमारा एम्पलीफायर टू ओम पे तीन हज़ार वाट्स आउटपुट निकाल के देता है पर चैनल, एक एक चैनल पे टू ओम पे तीन तीन हज़ार वाट्स आउटपुट निकाल के देता है। और फोर ओम में इक्कीस सौ वाट्स निकाल के आउटपुट देता है, दोनों चैनल में अलग अलग इक्कीस इक्कीस सौ वाट्स निकाल के आउटपुट देता है। और दोस्तों ये हमारा एम्पलीफायर एट ओम में बारह सौ वाट्स निकाल के आउटपुट देता है पर चैनल, एक एक चैनल पे बारह सौ वाट्स निकाल के आउटपुट देता है एट ओम में। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि दोस्तों आप टू ओम पे कितने वाट्स के बेस स्पीकर लगा के चला सकते हैं और कितने चला सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये हमारा टू ओम पे तीन हज़ार वाट्स आउटपुट निकाल के देता है एक चैनल में। तो दोस्तों हम एक चैनल में चार सिंगल बेस स्पीकर चलाएंगे। चारों कैबिनेट्स के अंदर हमारे दोस्तों आठ आठ सौ वाट्स के स्पीकर होने चाहिए। चार दोस्तों हमारे स्पीकर बन जाते हैं बत्तीस सौ वाट्स के, टू ओम इम्पीडेंस बन जाता है जब हम पैरेलल में कनेक्शंस करेंगे। और दोस्तों हमारा एम्पलीफायर टू ओम पे तीन हज़ार वाट्स निकाल के आउटपुट देता है। तो दोस्तों हम इजीली चला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। हमारे स्पीकर का दो सौ वाट्स ज़्यादा भी रहेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी हमारी एम्पलीफायर के अंदर। एक चैनल पे दोस्तों आप चार बेस स्पीकर लगा के चला सकते हैं और दोस्तों आप दूसरे चैनल पे भी टू ओम पे चार बेस स्पीकर लगा के चला सकते हैं। दोस्तों आप टोटल टू ओम पे आठ बेस लगा के चला सकते हैं, पैरेलल ही कनेक्शंस करने हैं आपको सभी के अंदर। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं फोर ओम की। तो दोस्तों फोर ओम में यह हमारा एम्पलीफायर इक्कीस सौ वाट्स निकाल के आउटपुट देता है एक चैनल में। तो दोस्तों हम इसमें डुअल वाला बेस चलाएंगे। ठीक है दोस्तों, एक एक हज़ार वाट्स का हमारा बेस स्पीकर होना चाहिए एक कैबिनेट के अंदर। एक दोस्तों हमारा बेस बन जाता है दो हज़ार वाट्स का फोर ओम का। तो दोस्तों हमारा एम्पलीफायर फोर ओम पे इक्कीस सौ वाट्स निकाल के आउटपुट देता है, तो ईजिली चला लेगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आप दोनों चैनल पे एक एक डुअल वाला बेस चला सकते हैं। दोनों हमारे कैबिनेट्स के अंदर एक एक हज़ार वाट्स के स्पीकर होने चाहिए, आप दोनों चैनल पे चला सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स सुनने को मिलेगा। ठीक है दोस्तों, दोस्तों खासकर ही ये हमारा एम्पलीफायर बेस के लिए ही बनाया गया है, तो दोस्तों बेस इस पर बहुत ही अच्छा मिलेगा। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं एटम की। तो दोस्तों एटम पे ये हमारा एम्पलीफायर बारह सौ वाट आउटपुट निकाल के देता है एक चैनल में। तो दोस्तों एक हमारा सिंगल जो स्पीकर होता है वो दोस्तों एटम का होता है। तो दोस्तों हम इसमें बारह सौ वाट्स का बेस स्पीकर लगा के चलाएंगे एक चैनल में। दोनों चैनल में हम दोस्तों एक एक सिंगल स्पीकर लगा के चलाएंगे बारह सौ वाट्स का, बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स सुनने को मिलेगा।
चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर की प्राइस की कि मार्केट में इसका क्या प्राइस पड़ने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको मैं ऑनलाइन प्राइस बता रहा हूँ, बाकी दोस्तों मार्केट में प्राइस ऊपर नीचे हो सकता है। तो दोस्तों अप्रोक्स इस एम्पलीफायर का प्राइस आपको सत्तर हज़ार रुपये पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, मार्केट में ऊपर नीचे हो सकता है, वहाँ पे आप लोग मैनेज कीजिएगा। और दोस्तों आपको एक चेतावनी देता हूँ दोस्तों, एम्पलीफायर लेना या ना लेना वो आपकी मर्जी है। मैं यहाँ पे केवल आपको जानकारी बता देता हूँ, एम्पलीफायर के बारे में रिव्यू करके बता देता हूँ, डिटेल्स भी बता देता हूँ। बाकी लेना या ना लेना वो आपकी मर्जी है, पैसा आपका लगेगा। लेकिन दोस्तों अच्छी लगे तभी आप एम्पलीफायर लें। आप यहाँ ख़रीदने जाएंगे एम्पलीफायर, एक बार अच्छे से चेक कर लीजिएगा तभी आप एम्पलीफायर को ख़रीदें। कोई भी हो, चाहे ये नहीं, कोई भी ए टू जेड कोई भी सामान आप ख़रीदें, चाहे स्पीकर, चाहे एम्पलीफायर, चाहे माइक्रोफोन, कोई भी चीज़ खरीदें अच्छे से चेक कर लें तभी उसको लें, क्योंकि दोस्तों बेफालतू में पैसा ना ही बर्बाद करें, क्योंकि दोस्तों पैसा कितनी कीमत से कमाया जाता है आप या मैं जानता हूँ। ठीक है, पैसा बहुत ही मेहनत से कमाया जाता है, बेफालतू में पैसा मत खर्च कीजिएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर दोस्तों इस वीडियो से आपको थोड़ी सी भी अगर नॉलेज मिली हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके जाएं एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि दोस्तों जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।